दूसरे के भतार को चोरी करने वाली, गोवा में बीफ चिली बेचने वाली की माँ, कुकुर जैसा भौंकना बंद करो। आपका असली चेहरा पूरी देश की जनता समझ गई है, फेंकूबाजी और जुमलेबाजी की।
नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. रविवार को राजद की महारैली थी। इस महारैली में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने प्रधानमंत्री narendra modi और उनके परिवार को लेकर विवादित बयान दिया था। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने प्रधानमंत्री को यहां तक कह दिया कि वो हिंदू धर्म के भी नहीं हैं, क्योंकि अगर वो हिंदू धर्म के होते तो उनकी माताजी के देहांत वाले दिन वो जरूर अपना सर मुड़वाते, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। वो सिर्फ और सिर्फ धर्म की राजनीति करते हैं, तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं। प्रधानमंत्री narendra modi का कोई परिवार नहीं है, जब आते हैं तो परिवार पर तंज कसकर चले जाते हैं, लेकिन परिवार होगा तब तो कोई उनके बारे में बात करेगा, आपका तो कोई परिवार ही नहीं है। जिसके बाद एक अलग ही राजनीति देखने को मिल रही है। एक तरफ जहां बीजेपी के तमाम जितने भी नेता हैं वो अपने बायो को बदल दिया है, उन्होंने अपने नाम के बाद में मोदी का परिवार जोड़ना शुरू कर दिया है। अब मोदी का परिवार का बायो जो है वो काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर पॉपुलर हो गया। एक तरफ जहां narendra modi के परिवार में विजय कुमार सिन्हा, सम्राट चौधरी, जेपी नड्डा, अमित शाह, तमाम जितने भी बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, बीजेपी के मंत्री हैं, बीजेपी के विधायक हैं, बीजेपी के जो लोग हैं, उन्होंने अपने बायो के साथ प्रधानमंत्री मोदी का नाम जोड़ना शुरू कर दिया। इसको लेकर लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य ने भी कहा था कि नाम जोड़ लेने से कुछ नहीं होता है, जन्म प्रमाण पत्र पे अपने पिता की जगह पर नाम लिखवाइए, तब जाके वो परिवार होता है। अब एक तरफ जहां narendra modi राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के परिवार वाले बयान को लेकर लगातार हमलावर हो रही थी बीजेपी, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने भी Lalu Yadav को लेकर बयान दिया था। राजद प्रवक्ता सारिका हैं वो भड़की हैं। दरअसल स्मृति ईरानी ने राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को चोर कहा था। चोर कहने पर राजद प्रवक्ता सारिका काफी ज्यादा भड़की। उन्होंने स्मृति ईरानी को लेकर बेहद ही विवादित बयान दिया। उन्होंने स्मृति ईरानी को कहा है कि ट्रिपल एक्सल कमर्शियल सिलेंडर है जो दूसरे के पति को चोरी करती है। एक तरफ जहां स्मृति ईरानी पर प्रवक्ता जो है राजद की, उन्होंने इस तरह का बयान दिया है। चलिए सबसे पहले हम आपको उनकी बातों को सुनवाते हैं, किस तरीके से वो स्मृति ईरानी पर भड़क रही हैं, आप उनकी पूरी बातों को सुनिए।
अगर मेरी आवाज जा रही है तो सुनो, भाजपा की ट्रिपल एक्सल कमर्शियल सिलेंडर, दूसरे के भतार को चोरी करने वाली, गोवा में बीफ चिली बेचने वाली की माँ, कुकुर जैसा भौंकना बंद करो।
आपका असली चेहरा पूरी देश की जनता समझ गई है, फेंकूबाजी और जुमलेबाजी की। अकड़ को औकात में रह करके बोलो, वरना bihar की जनता कालिख पोतने के लिए तैयार बैठी है।
तो आपने सुना क्या कुछ कहना था सारिका की राजद की प्रवक्ता है स्मृति ईरानी ने राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को चोर कहा था और जब चोर कहा तो इस पर सारिका गुस्सा फूटा है और उन्होंने स्मृति ईरानी को यहां तक कह दिया कि वो दूसरे के पति को चोरी करती हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे News4Nation।